नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मेरा नाम है जोशी आशीष और आप देखना शुरू कर चुके हैं ज्योतिष की दुनिया का आपका अपना YouTube channel the Rudra astrology. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं लव मैरिज के मुहूर्त के बारे में। जी हाँ, लव मैरिज कब करना चाहिए उसका मुहूर्त इस वीडियो में दिया हुआ है। कई लोग कहेंगे कि लव मैरिज का मुहूर्त कैसे होता है, तो उन सभी लोगों के लिए हमारे शास्त्रों में आठ प्रकार के विवाह ग्रंथों में बताए हैं। ब्राह्म, दैव, आर्ष, प्राजापत्य, गांधर्व, राक्षस और पैशाच, इन आठ प्रकार के विवाह होते हैं। तो आठ में से जो गांधर्व विवाह है वही आधुनिक प्रकार में देखें तो लव मैरिज है। लव मैरिज या फिर गांधर्व विवाह की व्याख्या क्या है कि जिसमें दोनों व्यक्ति अपनी आपसी सम, समझ के साथ एक दूसरे के साथ रहने का विचार करें, उसे गांधर्व विवाह कहा जाता है। तो गांधर्व विवाह कब करना चाहिए उनके, या फिर इसे आप कोर्ट मैरिज भी देख सकते हैं। कोर्ट मैरिज आपको कब करने चाहिए, उसका क्या मुहूर्त ग्रंथों में है, सारी जानकारी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो अगर आप पहली बार हमारे चैनल की मुलाकात ले रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह वीडियो शेयर। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गांधर्व विवाह या फिर लव मैरिज का मुहूर्त है वह उसके बारे में ग्रंथों में हमें श्लोक लिखा हुआ मिलता है, ग्रंथों में हमें प्रमाण मिलता है कि इंद्र रुद्रादितिश्लेषा आग्नेय वरुणस्तथा अश्विनी वसुदैवत्यम पट्टकाले शुभम स्मृतम। अर्थात गांधर्व विवाह का जो मुहूर्त होता है उसमें कुछ नक्षत्रों की शुद्धि बताई है कि इन नक्षत्रों में आपको विवाह करना उत्तम है। साथ में बताया है कि इसमें गुरु शुक्र का अस्त का जो दोष होता है, सबसे विवाह में बाधाकारक वही होता है कि इस वर्ष गुरु शुक्र अस्त हो रहे हैं, तारा डूब रहा है, शुक्र बुडवा हो रहा है, बहुत से अलग अलग प्रांतों में अलग अलग शब्दों का इस्तेमाल होता है। तो जब ये तारा अस्त हो जाते हैं उसका दोष गांधर्व विवाह में नहीं लगता है, लव मैरिज में यह दोष नहीं लगता है। नक्षत्रों बताए हैं कि ज्येष्ठा, आर्द्रा, पुनर्वसु, आश्लेषा, कृत्तिका, शततारा, अश्विनी, धनिष्ठा, इन नक्षत्रों में गांधर्व विवाह करना शुभ है और इसमें गुरु शुक्र का भी कोई दोष नहीं है। आशा करते हैं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। साथ में इसमें देखना क्या है कि दोनों की चंद्र शुद्धि होना अनिवार्य है। गांधर्व विवाह की सफलता तभी होगी जब इन नक्षत्रों के साथ व्यक्ति की चंद्र शुद्धि भी होगी।
अगर आप आपकी चंद्र शुद्धि के हिसाब से आपके लिए गांधर्व विवाह का, लव मैरिज का मुहूर्त कब बन रहा है वह जानना चाहते हैं तो नीचे WhatsApp पर आप हमारा संपर्क कर सकते हैं। अगर आप इस वर्ष के पूरे विवाह के मुहूर्तों की जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो के ऊपर क्लिक करें और विवाह का सर्वोत्तम समय क्या है, किस समय में विवाह किया जाए तो वह ज्यादा शुभ होता है, उसकी अगर जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के ऊपर क्लिक करें। जल्द ही मिलता है ऐसी ही शास्त्रीय जानकारियों के साथ, ग्रंथों के प्रमाणों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, वंदे मातरम।